shark tank season 3 के हर एपिसोड में कुछ ना कुछ नया होता ही रहता है। इस बार भी कुछ ऐसा हुआ है जिसको देखकर दर्शक चौंक गए हैं। जी हाँ, पीयूष बंसल और नमिता की लड़ाई हो गई है और ये लड़ाई कोई छुपके नहीं हुई है, ये लड़ाई कंटेस्टेंट के सामने हुई है। दरअसल एक पिच को लेकर ये लड़ाई हुई है, एक स्टार्टअप को लेकर ये लड़ाई हुई है, जहां पर इन्वेस्टमेंट को लेकर ये लड़ाई हुई है। अब ये पूरा मामला क्या है, क्योंकि इस लड़ाई के बीच एक और शार्क इसमें कूद पड़े थे। इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आखिर क्यों इनकी लड़ाई हुई है, तीसरा शार्क कौन सा था जो इनकी लड़ाई में कूद पड़ा और आखिर क्या ऐसा स्टार्टअप था, क्या ऐसे स्टार्टअप में खास था जिसको लेकर शार्क्स आपस में भिड़ चुके हैं। चलिए बताते हैं आपको।
shark tank इंडिया 3 के नए एपिसोड में अनुपम मित्तल, नमिता थापर, अजहर इकबाल, पीयूष बंसल और अमित जैन जज पैनल में बैठे नजर आए। पति पत्नी विभा और सूर्या ने अपने ब्रांड कॉस्मिस को इसमें पेश किया। उन्होंने इसके पोषण के संबंधित ज़रूरतों के हिसाब से स्वास्थ्य और कल्याण ब्रांड इसे बताया है। विभा हरीश ने 12 साल की उम्र से ही पीसीओएस के साथ अपनी जर्नी का आधार पर प्लांट बेस्ड ब्रांड की स्थापना की है। हालांकि इस एपिसोड में नमिता थापर और पीयूष बंसल के बीच तू तू मैं मैं भी हो गई। आइए इसका कारण आपको बताते हैं। नमिता थापर भी एक ऑफर देना चाहती थी। पीयूष बंसल परेशान होकर कहते हैं, सारे अच्छे सवाल आप पूछ लेते हैं और आप ऑफर दे देते हैं। पिचर्स और पीयूष के जवाब में नमिता ने कहा, मुझे खुद को मार्केट करने की ज़रूरत नहीं है। फिर नमिता ने पिचर को एक प्रतिशत इक्विटी के बदले एक करोड़ रुपए की पेशकश पेश करते हुए कहा, आप जानते हैं कि सही भागीदार आखिर कौन है। विभा और सूर्या एक प्रतिशत हिस्सेदारी के लिए एक करोड़ रुपए चाहते हैं, लेकिन फिर नमिता और अनुपम एक साथ हो जाते हैं और दो प्रतिशत ऑनरशिप के लिए एक करोड़ ऑफर करते हैं, जब तक कि उन्हें दो करोड़ वापस नहीं मिल जाते हैं। अचानक पीयूष बंसल एक प्रतिशत ऑनरशिप के लिए एक करोड़ रुपए ऑफर करते हैं और दो करोड़ वापस मिलने तक एक प्रतिशत रॉयल्टी की पेशकश करते हैं। पीयूष जब बातचीत करते हैं तो अनुपम बीच में टोकते हुए कहते हैं, पीयूष चाहते हैं आप टेक्नोलॉजी कंपनी बने, आपको तय करना है कि अपनी कंपनी बनानी है या पीयूष के लिए काम करना है। डील पक्की करने की कोशिश में पीयूष की अनुपम और नमिता थापर से बहस हो जाती है। पीयूष अपना बचाव करते हुए कहते हैं कि उन्होंने अनुपम की आलोचना किए बिना अपनी पेशकश की थी, लेकिन अनुपम के लिए दूसरों की आलोचना करना बचकाना है। Shark tank India season 3 22 जनवरी 2024 को अपने नए सीजन के साथ लौटा। पहले सीजन के कई शार्क, जिनमें एक्यूमर फार्मास्यूटिकल लिमिटेड के निदेशक नमिता थापर, बोर्ड के को फाउंडर अमन गुप्ता, लेंसकार्ट के को फाउंडर और सीईओ पीयूष बंसल, शादी डॉट कॉम के संस्थापक और निदेशक अनुपम मित्तल और शुगर कॉस्मेटिक्स की सीईओ विनीता सिंह शामिल हैं। Shark tank India season 3 Sony LIV app पर भी आप देख सकते हैं।
आपको वीडियो कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा और आप इसी तरह की खबरों के लिए देखते रहिए Reporter Ji.